नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। आइए आज हम सभी एक और प्रश्नोत्तरी पर चलते हैं जो आधुनिक काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के आधार पर ली गई है। इस तरह से इस प्रश्नोत्तरी में कुछ ऐसे प्रश्न लेकर शामिल हुए हैं जो परीक्षाओं के लिए बहुत ही संभावित हैं। इस तरह से आज की प्रश्नोत्तरी में पहला प्रश्न लेते हैं, त्रिधारा के रचनाकार कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान, मोहनलाल द्विवेदी, सोहनलाल द्विवेदी, जगन्नाथ प्रसाद, रामधारी सिंह दिनकर। तो सही विकल्प आपका आ गया है सामने, आप सही विकल्प लगा सकते हैं। सही विकल्प है अ, सुभद्रा कुमारी चौहान। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलेंगे। अगला प्रश्न जो आपके सामने है, अगला प्रश्न उस पर चलें। मुकुल नामक रचना के रचयिता हैं। मुकुल नामक रचना के रचयिता कौन है? सुभद्रा कुमारी चौहान हैं, माखनलाल चतुर्वेदी जी हैं, राम नरेश त्रिपाठी जी हैं, रामचरित उपाध्याय जी हैं। चार नाम दिए गए हैं। तो मुकुल जो रचना है वह सुभद्रा कुमारी चौहान की है, इसलिए आपका सही विकल्प हो जाएगा अ, सुभद्रा कुमारी चौहान। इसी तरह से अगला प्रश्न है, झंकार के रचयिता कौन है? झंकार एक रचना है जिसके रचयिता पूछे जा रहे हैं सुभद्रा कुमारी चौहान, राय देवी प्रसाद पूर्ण, हरियोध दिनकर, मैथिली शरण गुप्त। तो यहाँ पर आप देखें झंकार में राय देवी प्रसाद पूर्ण, अयोध्या सिंह उपाध्याय हरियोध, रामधारी सिंह दिनकर, मैथिली शरण गुप्त, चार नाम दिए गए हैं। तो झंकार जो रचना है मैथिली शरण गुप्त की है। इस तरह से यह विकल्प आपका सही हो जाएगा, मैथिली शरण गुप्त। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। रेणुका नामक रचना किसकी है? रेणुका नामक रचना किसकी है? अंबिका दत्त व्यास की, रामधारी सिंह दिनकर की, राधा कृष्ण दास की, नाथूराम शर्मा शंकर की। तो यहाँ पर रेणुका की बात करें तो रेणुका आप सभी समझ गए होंगे। रेणुका रचना जो है रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। विकल्प ब सही हो जाएगा, आप विकल्प ब सही कर सकते हैं। इसी तरह से रसवंती रचना के रचनाकार कौन है? रसवंती जब पूछा जाए तुरंत आप समझ जाइए, चाहे रेणुका हो, चाहे रेणुका हो और चाहे रसवंती हो, दोनों किसकी रचनाएं हैं? दोनों दिनकर की रचनाएं हैं। तो सही विकल्प आपके सामने आ गया, रसवंती भी दिनकर की रचना है। ब विकल्प आपका सही हो रहा है।
महावीर प्रसाद द्विवेदी किस छद्म नाम से अपनी रचनाएं सरस्वती में छापते थे? तब महावीर प्रसाद किस छद्म नाम से अपनी रचनाएं सरस्वती में छापते थे, सरस्वती पत्रिका में छापते थे? तो आप समझ गए होंगे उनके छद्म नाम कौन थे, भुजंग भूषण भट्टाचार्य, भुजंग भूषण भट्टाचार्य। तो इस तरह से आप ब विकल्प सही कर सकते हैं, भुजंग भूषण भट्टाचार्य। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कुरुक्षेत्र किसकी रचना है? हरियोध की है, रामधारी सिंह दिनकर की है, मैथिली शरण गुप्त की है, सोहनलाल द्विवेदी की है, मोहनलाल महतो, यहाँ मोहनलाल महतो लिखा गया है तो मोहनलाल महतो की है। इस तरह से आप देखें तो यह कुरुक्षेत्र जो है सही मायने में किसकी रचना है? रामधारी सिंह दिनकर की है। तो सही मायने में कुरुक्षेत्र रामधारी सिंह दिनकर की रचना है, तो आप तुरंत लगाएंगे कुरुक्षेत्र रामधारी सिंह दिनकर। ब विकल्प आप सही कर लीजिए। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। हुंकार नामक रचना के रचयिता कौन है? हुंकार नामक रचना के रचयिता कौन है? तो यहाँ पर भी आप देख पा रहे हैं हुंकार किसने भरी थी? रामधारी सिंह दिनकर ने भरी थी। इस तरह से हुंकार जो है रामधारी सिंह दिनकर की प्रसिद्ध रचना है हुंकार। इसी तरह से अगला प्रश्न है, रश्मि रेखा किसकी रचना है? बालकृष्ण शर्मा नवीन की, श्याम नारायण पांडे की, मुकुटधर पांडे की, जगन्नाथ दास रत्नाकर की। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं रश्मि रेखा किसकी रचना है, तो तुरंत आप पकड़ गए होंगे, क्वेश्चन पकड़ लिए होंगे। क्या होगा? बालकृष्ण शर्मा नवीन, बालकृष्ण शर्मा नवीन। और विकल्प आप सही कर लीजिए। इसी तरह से अगली रचना है, हल्दी घाटी के रचनाकार कौन है? हल्दी घाटी के रचनाकार यहाँ कौन है आपको बताना है। तो सही विकल्प आपके सामने चार दिए गए हैं, मैथिली शरण गुप्त, महावीर प्रसाद द्विवेदी, श्याम नारायण पांडे, श्रीधर पाठक। जिसमें सही विकल्प आपका स है, तीसरा विकल्प सही है, स श्याम नारायण पांडे की रचना है हल्दी घाटी। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। कश्मीर सुषमा के रचयिता कौन है? यह रचना बहुत ही महत्वपूर्ण है। श्रीधर पाठक हैं, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही हैं, राधा कृष्ण दास हैं, उदय शंकर भट्ट हैं। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे इसमें श्रीधर पाठक जी कश्मीर सुषमा के रचयिता माने जाते हैं। कश्मीर सुषमा जो रचना है उसके रचयिता श्रीधर पाठक जी माने जाते हैं। अगला प्रश्न है, रश्मिरथी नामक रचना किसकी है? अब रश्मिरथी नामक रचना जो पूछी गई वियोगी की, हरियोध की, दिनकर की, राय देवी प्रसाद पूर्ण की। तो रश्मिरथी जब भी पूछी जाए तुरंत आप रश्मिरथी, हुंकार, रेणुका, इस तरह से जो रचनाएं हैं सभी दिनकर की हैं। यहाँ पर सही विकल्प आपका स होगा, रामधारी सिंह दिनकर, रामधारी सिंह दिनकर। इसी तरह से अगला प्रश्न आया, जौहर नामक रचना किसकी है? अब जौहर नामक रचना जब पूछी जाए तुरंत आप जौहर की बात करते हैं तो श्याम नारायण पांडे जी ही करते हैं। तो श्याम नारायण पांडे अ विकल्प आप अपना सही कर सकते हैं, अ विकल्प अपना सही कर सकते हैं। इसी तरह से अगली रचना है कुणाल। कुणाल किसकी रचना है? तो कुणाल जैसे पूछा जाए तुरंत आप कहेंगे सोहनलाल द्विवेदी जी कुणाल के रचनाकार हैं। मैथिली शरण गुप्त नहीं है, रामचरित उपाध्याय नहीं है, रामनरेश त्रिपाठी नहीं है, सोहनलाल द्विवेदी कुणाल रचना के रचनाकार हैं। तो आपका विकल्प ब सही हो जाएगा, ब विकल्प आप सही कर सकते हैं। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। प्रेम बंधन नामक रचना के रचयिता कौन है? प्रेम बंधन नामक रचना के रचयिता कौन है? तो यहाँ चार नाम दिए गए हैं, मुकुटधर पांडे, माखनलाल चतुर्वेदी, बालकृष्ण शर्मा नवीन और सिया राम शरण गुप्त। तो सही विकल्प आपका है मुकुटधर पांडे, जो प्रेम बंधन के रचना के रचयिता माने जाते हैं, मुकुटधर पांडे। और इनकी रचनाओं में छायावाद का प्रथम प्रभाव दिखता है। तो इस तरह से कितने आलोचक मुकुटधर पांडे को छायावाद का प्रथम मानते हैं। तो आगे आइए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कानन कुसुम किसकी रचना है? कानन कुसुम किसकी रचना है? सोहनलाल द्विवेदी की, मुकुटधर पांडे की, श्रीधर पाठक की, श्याम नारायण पांडे की। तो कानन कुसुम जो रचना है मुकुटधर पांडे की है। कानन कुसुम भी मुकुटधर पांडे की रचना है। इस तरह से आप ब विकल्प सही कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, नील कुसुम के रचनाकार कौन हैं? यहाँ ढेर सारी रचनाएं लेकर उपस्थित हुए हैं, इन रचनाओं को बड़े ध्यान से याद करना है। नील कुसुम के रचनाकार कौन है? मुकुटधर पांडे, जगन्नाथ दास रत्नाकर, दिनकर, सत्यनारायण कविरत्न। तो यहाँ पर अगर देखा जाए नील कुसुम के जो रचनाकार हैं रामधारी सिंह दिनकर जी हैं। स विकल्प आपका सही हो रहा है, रामधारी सिंह दिनकर जी हैं, नील कुसुम। इसी तरह से अगला प्रश्न है, भारत गीत के रचयिता कौन है? भारतेंदु हैं, ठाकुर जगमोहन सिंह हैं, प्रेम घन है, श्रीधर पाठक हैं। तो भारत गीत के रचयिता जो माने गए हैं श्रीधर पाठक जी माने जाते हैं, श्रीधर पाठक जी हैं। इस तरह से श्रीधर पाठक। इसी तरह से अगला प्रश्न है, चित्रा नामक रचना के रचयिता कौन है?
सोहनलाल द्विवेदी, मोहनलाल महतो, मैथिली शरण गुप्त, हरिऔध। यहाँ चित्रा जो दी गई है, चित्रा के रचना के रचनाकार हैं सोहनलाल द्विवेदी। चित्रा रचना के रचनाकार कौन है? सोहनलाल द्विवेदी। सही विकल्प आपका अ हो जाएगा, अ सही विकल्प हो जाएगा। इसी तरह से अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न युगधारा किसकी रचना है? अब युगधारा तो आप सभी जानते ही होंगे, युगधारा किसकी रचना है? तो युगधारा सोहनलाल द्विवेदी की रचना है। इस तरह से आप यहाँ भ्रमित कर सकते हैं कि अज्ञेय की भी कोई ऐसी रचना है, तो आप ध्यान देंगे युगधारा है कि युगवाणी है, क्या है, ये आपको क्लियर रखना है। तो युगधारा जो है सोहनलाल द्विवेदी की रचना है। अब प्रभाती के रचनाकार कौन है? एक रचना प्रभाती है। अगला प्रश्न है प्रभाती के रचनाकार कौन है? साद हैं, सोहनलाल द्विवेदी हैं, निराला हैं, पंत हैं। इस तरह से जो यहाँ चार विकल्प दिए गए हैं, चारों में से आपका ब विकल्प सही हो रहा, प्रभाती के रचनाकार सोहनलाल द्विवेदी जी माने जाते हैं, सोहनलाल द्विवेदी जी माने जाते हैं। अगला प्रश्न आया आपके सामने, उर्वशी किसकी रचना है? तो उर्वशी किसकी रचना है? आप सही विकल्प देखिए, राय देवी प्रसाद पूर्ण, रामचरित उपाध्याय, दिनकर, राम नरेश त्रिपाठी। तो चार विकल्प दिए गए हैं जिसमें से उर्वशी जो है यह महाकाव्य है, और किसका महाकाव्य है? यह रामधारी सिंह दिनकर का महाकाव्य है उर्वशी। इसी तरह से अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी रचना द्विवेदी मंडल में नहीं था? रचनाकार द्विवेदी मंडल में नहीं था। अब द्विवेदी मंडल जो बना है उसमें मैथिली शरण गुप्त नहीं थे, बालकृष्ण शर्मा नवीन नहीं थे, मुकुटधर पांडे नहीं थे, पंडित रामचरित उपाध्याय नहीं थे। तो कौन नहीं थे? तो उसमें सही देखिए तो बालकृष्ण शर्मा द्विवेदी मंडल में नहीं आते हैं। बालकृष्ण शर्मा नवीन जो है द्विवेदी मंडल में नहीं आते हैं। यहाँ आपका ब विकल्प सही हो जाएगा, ब विकल्प आपका सही हो गया। अगले प्रश्न पर चलते हैं, मैथिली शरण गुप्त की प्रथम कविता कौन सी है? मैथिली शरण गुप्त की प्रथम कविता कौन सी मानी जाती है, कौन सी कविता थी? तो आप चार विकल्प देखिए, आषाढ़ है, ग्रीष्म है, चैत्र है, हेमंत है। तो मैथिली शरण गुप्त की कौन सी रचना प्रथम रचना मानी जाती है? तो आप देख पा रहे हैं हेमंत उनकी रचना जो है वह प्रथम रचना मानी जाती है, हेमंत। मैथिली शरण गुप्त की प्रथम रचना हेमंत को माना जाता है। इसी तरह से आज की प्रश्नोत्तरी का पहला आज का प्रश्नोत्तरी का अगला प्रश्न जो है, गुप्त का वह काव्य जो राष्ट्रीय भावना और हिंदूवादी दृष्टिकोण की अभिव्यक्ति करता है तथा राष्ट्रीय सांस्कृतिक चेतना जगाने में अपनी असमान असमानांतर लोकप्रियता रखता है वह है भारत भारती है, साकेत है, जयद्रथ वध है, त्रिपथगा है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं इसमें से चार जो दिए गए हैं तो भारत भारती ही है, वह लोकप्रियता का जो समानांतर रखती है, असमानांतर लोकप्रियता रखता है, वह है भारत भारती। सही विकल्प आपका अ हो जाएगा। इसी तरह से अगला प्रश्न होगा, गुप्तकृत साकेत की रचना के मूल में किसकी प्रेरणा निहित है? राष्ट्रवादी विचारों की, पूर्वकृत राम कथाओं की, कवियों की उर्मिला विषयक उदासीनता नामक लेख की, राजा राममोहन राय की। तो यहाँ पर गुप्त विषयक जो है इसमें स विकल्प आपका सही होगा। उर्मिला विषयक उदासीनता को लेकर साकेत लिखा गया है, तो यहाँ पर स विकल्प आपका सही हो जाएगा। स विकल्प आपका सही हो जाएगा। यह प्रश्न बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जाता है, इससे रिलेटेड प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इसको सदैव ध्यान में रखेंगे, इसमें गलती न होने पाए। साकेत किस पृष्ठभूमि की भावभूमि पर लिखा गया? उर्मिला विषयक उदासीनता नामक लेख की पृष्ठभूमि पर लिखा गया। इसी तरह से अगला प्रश्न आपके सामने आ गया है, साकेत का काव्य रूप क्या है? महाकाव्य है, प्रबंध काव्य है, खंड काव्य है, मुक्तक काव्य है। तो साकेत का जो काव्य रूप है वह क्या है? महाकाव्य है, खंड काव्य है, प्रबंध काव्य है। तो साकेत का काव्य रूप जब पूछा जाए तो आपको याद रहना है कि साकेत एक प्रबंध काव्य है। साकेत एक प्रबंध काव्य है। तो आपका ब विकल्प सही हो जाएगा, ब विकल्प सही हो जाएगा। इसी तरह से अगला प्रश्न आता है सामने, साकेत का नौवां सर्ग किसे समर्पित है? साकेत का नौवां सर्ग किसे समर्पित है? तो आप देख रहे हैं साकेत के पृष्ठभूमि जो उर्मिला विषयक उदासीनता को लेकर लिखा गया है तो उर्मिला को ही समर्पित है। तो श्री राम को नहीं है, भरत को नहीं है, सीता को नहीं है। तो यहाँ पर स विकल्प सही है, उर्मिला को लेकर यह लिखा गया है। इस तरह से आप सही मान सकते हैं, उर्मिला को समर्पित है। अगला प्रश्न फिर आज सामने आता है, मेघनाद वध के रचयिता कौन थे? मेघनाद वध के रचयिता जगन्नाथ दास रत्नाकर, अयोध्या सिंह उपाध्याय, सिया राम शरण गुप्त, माइकल मधुसूदन दत्त। तो मेघनाथ वध के जो रचयिता माने जाते हैं वह कौन है? माइकल मधुसूदन दत्त जी हैं। तो आपका द विकल्प सही हो जाएगा, माइकल मधुसूदन दत्त। इसी तरह से अगले प्रश्न की बात करते हैं। अगला प्रश्न है, प्रिय प्रवास में चरित्र संबंधी क्या नवीन उद्भावना इसे विशेषता प्रदान करती है? अब यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस तरह के प्रश्न जीआईसी में या यूपीपीएससी में पूछे जाते हैं, जो लेक्चरर के पद के लिए पूछे जाते हैं। तो यहाँ पर ध्यान देना है, इस प्रश्न को बड़े ही सरल तरीके से समझना है कि क्या है प्रिय प्रवास में चरित्र संबंधी क्या नवीन उद्भावना इसे विशिष्टता प्रदान करती है। तो उत्तर मिलेगा राधा कृष्ण को लोक सेवक के रूप में प्रस्तुत किया जाना। राधा कृष्ण को लोक सेवक के रूप में प्रस्तुत किया जाना ही है। तो यह विकल्प द सही हो रहा है, द विकल्प आपका सही हो जाएगा। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। द्विवेदी युगीन कौन सा ग्रंथ ब्रजभाषा की श्रेष्ठ काव्य परंपरा के भाव स्मारक के रूप में स्मरणीय है? अब कौन सी ऐसी रचना है जो स्मरणीय है? भारत भारती, उद्धव शतक, वैदेही वनवास, प्रिय प्रवास। तो यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, इसमें से स विकल्प सही है, स विकल्प वैदेही वनवास। तो जो है ब्रजभाषा की श्रेष्ठ काव्य परंपरा के काव्य स्मारक के रूप में स्मरणीय है वैदेही वनवास। इस तरह से वैदेही वनवास को आप सही विकल्प कर सकते हैं। अगला प्रश्न आज का जो है, द्विवेदी युग को अन्य किस नाम से अभिहित किया जाता है? अब द्विवेदी युग को अन्य किस नाम से पुकारा जाता है? स्वच्छंदतावाद, नवनिर्माण काल, जागरण सुधार काल, पुनरुत्थान काल। ये चार काल दिए गए हैं। द्विवेदी युग का जब भी नामकरण आए, जागरण सुधार काल नाम से द्विवेदी युग को जाना जाता है। जागरण सुधार काल। आप सब विकल्प सही कर सकते हैं। इस तरह से आज की प्रश्नोत्तरी यहीं समाप्त करते हैं। प्रश्नोत्तरी आपको अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, दोस्तों में वीडियो को शेयर कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।